नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग काही होप आप सभी लोग अच्छे होंगे दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है आपको अपने परिवार नौलिज तक के माध्यम से जौब से संबन दित और इन्फोर्मेटी वीडियो समय समय पर आपको पहुचाता रहता हूँ तो उसको कैसे अपने बैंक में ट्रांसफर कर सकते हैं या उससे हम कोई सामान पर्चेस कर सकते हैं तो इस पर कंप्लीट बात करते हैं तो इस पे पहले किवाइसी कंप्लीट करना पड़ेगा और वो किवाइसी कैसे कंप्लीट करना है उसके बारे में बात आएंगे किवाइसी complete होने के बाद में हम उस wallet का जो है phone pay के wallet का amount है वो हम withdraw कर सकते हैं उससे हम कोई सामन purchase कर सकते हैं तो चलो देरी नहीं करते हुए वीडियो को ही start करते हैं और जो भाई लोग अपने channel पर नए हैं channel को subscribe कर लें बिल आइकन को hit कर दें ताकि आपके पास में जॉब से संबंदीत information और जो informative वीडियो हैं वो आप तक पहुंच सके हैं तो सबसे पहले आप की screen पर देख पा रहे होंगे कि मेरे पास phone pay का जो है ये एप है इसको download किया हुआ है इसमें कुछ पैसे मैंने डाले हैं उसको कैसे use करना है करके तो phone pay को सबसे पहले हम क्या करेंगे open करेंगे तो चलो open करते हैं open करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने interface आजाएगा जब इस प्रकार का interface आएगा यहां पे देखो दिखाई दे रहा आपका current balance 1000 रुपए आपका दिखाई दे रहा ठीक है wallet में जो है balance यह देखो यह 1000 रुपए दिखाई दे रहा है मैं आपको wallet ही खोल लगखा है मैंने सीधा direct आपको app खोलेंगे तो किछ इस प्रकार इस प्रकार से आप आएगा तो यहां पर आपका जब आप open करेंगे phone pay को आपका आपका इन्टरफेस आएगा wallet का phone पर तो यहां पर आप देखेंगे की phone पर wallet का एक भूगो और थीच है यह लोगो दिखाई दे रहा fine-स phone पर wallet दिखाई दे रहा है तो यहां पर आप click करेंगे जब इसको को कि इस प्रकार का इंटरफेस आजएगा आपके पास तो यहां पर आपक करेंट बैलेंस दिखाएगा एक आपको अब कितना बैलेंस है तो तो मेरे भी बैलेंस एल गजार उपए है और इसको आप देखो तो आउटवध के में अवकल सके हैं, पर हैर में घंब बूह ओपड़ेट डालें तो तो इसमें अपग्रेट वालेट यहां पर यहां पर क्लिक करेंगे इसको थेखो किछी प्रकार का इंटरस्थ आएगा तो आपने क्या करना है जैसे pen card, आधार card और address यह सारी details आपने fill करने लिए हैं मैंने पहले fill कर लिया है तो मैं next verification करता हूँ verify पे click करता हूँ तो आपने जब यह सारी details fill कर लेंगे तो verify पी click करेंगे जब verify पी click करेंगे तो किस प्रकार का interface आएगा आपके सामने अब यहाँ पे देखो pen, आधार, address, details सारा green आ रहा है तो ऐसे आपका भी बढ़र देंगे तो green आएगा आप इसको allow कर देंगे और जो यह सारे option थे वो आपने मैंने पहले ही कर दिये थे अब location मांगेगा यहाँ से आपने location access कर देना है तो कुछ इस प्रकार का interface आएगा आपके सामने invite verification मतलब आप वीडियो काल के लिए original pen card अपने पास रखेंगे और यहाँ पे टिक कर देंगे आप देख रहो टिक का निशान लगा pen card का बना है अब यहाँ पे टिक करने के बाद में हम इसको नीचे वीडियो कॉलिंग पे टिक कर देंगे तो वीडियो कॉल पर जब किक करेंगे capture details अब देखो यह वीडियो कॉल अभी हो रही हमारी ठीक है तो वीडियो कॉल पे देखो अभी company का कोई बंदा आएगा मेरे सामने अभी मुझे नहीं पता है को न आएगा जीव दिस पेज कर देंगे हम इसको और देखो इसमें क्लियर इंस्ट्रेक्शन लिखी वीडियो काल इंस्ट्रेक्शन लिखा है दो नॉट प्रेस बैक मतब बैक बटन नहीं दबाना है दो नॉट लिव स्लीप स्क्रीन को स्लीप नहीं करना है और यहीं इंस्ट्रेक्शन दिये जो आपका डाटा आपका अच्छा होना चाहिए जहां आप बैठे हैं वहां से आपकी फोटो क्लीन आनी चाहिए क्लियर एक यहां पर देखो हमारा पैन कार्ड जो है मैं दिखा रहा हूं अभी देखो कौन आता है कॉल पर कंपनी का कोई बंदा आएगा और वो जो है पूरी कुछ डिटेल आपसे मांगेगा जो आपने फिल की हैं उसी में से कुछ डिटेल आपसे मांगेगा वो आपने बता देना ह तो इस प्रकार से आपका जो है वेरिपिकेशन कंप्लीट हो जाएगा मैं थोड़ा साइम से बैठ जाता हूं अभी देखो दिखा रहा हूं मैं क्योंकि अभी तो काल कनेक्टी नहीं हुई है थोड़ा सा टाइम लेगा यह कोई कस्टमर जो नहीं बैठा होगा वहां पे ज हम से कुछ डिटेल मांगेंगी तो मैं डिटेल फुल्फिल कर दूंगा और देख रही है पैन कार्ड को देखो ठीक हमारे और है रिकनेक्टिंग अभी क्यारा थैंक्यू और वीडियो वेरिफिकेशन इस इन प्रोग्रेश प्रकार से आपका जो है लो इतना आसान था बस ह जर रही है